हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग। मैं कपिल चौधरी आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel inspirall study में। बच्चों, आज की वीडियो ऑन डिमांड है। एक बच्चे ने कमेंट करके कहा था कि सर इस टॉपिक के बारे में आप वीडियो बनाएं ताकि हमें इसके बारे में थोड़ी डीप जानकारी मिल सके। आज के इस वीडियो में हम लोग कोमा के बारे में डिस्कस करेंगे, कैसे हम लोग कोमा में पहुंचते हैं। अगर कोई पेशेंट है जिसको चोट लगी हुई है तो कहाँ पर चोट लगने से वो आदमी कोमा में जा सकता है, या फिर कोई और कारण है जिसमें ऐसा हो सकता है कि भाई कोई पेशेंट जो है वो कोमा में पहुंच जाए या कोई नॉर्मल आदमी जो है वो कोमा में पहुंच जाए। बच्चों, पहले टाइम में क्या होता था, पहले टाइम में मशीन्स नहीं थी, है ना, डॉक्टर्स के पास इंस्ट्रूमेंट नहीं थे। तो पहले डॉक्टर्स क्या करते थे, जब किसी पर्सन को चोट लग जाती थी उसके दिमाग में, उसके मस्तिष्क में, तो वो थोड़ा ऐसा हो जाता था कि रिस्पॉन्स नहीं दे पाता था, है ना। हम लोग उसको बुलाते थे तो वो बिल्कुल नहीं बोलता था, हम लोग उसको कहते थे कि भाई आँख खोलो तो बिल्कुल नहीं खोलता था, है ना, और बहुत सारे कारण हैं। तो पहले क्या होता था, पहले ये सब नहीं था कि मशीन्स वगैरह नहीं थी, है ना। तो डॉक्टर क्या करता था, डॉक्टर उसको देखता था उसके रिस्पॉन्स को, और रिस्पॉन्स देखने के बाद उसको सीधा कोमा में ट्रांसफ़र कर दिया जाता था, ठीक है। अब कोमा में उसको छः महीने लगे, साल भर लगे या पूरी ज़िंदगी लगे, ये खुद डॉक्टर को भी नहीं पता रहता था, है ना, क्योंकि स्थिति का पूरा आकलन उस टाइम नहीं होता था। लेकिन आज के टाइम में हम लोग कोमा की स्टेट के बारे में भी समझ सकते हैं। कोमा के आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग, है ना, जैसे बच्चों को मार्क्स दिए जाते हैं कि भाई इतने मार्क्स पे फर्स्ट डिवीजन, इतने मार्क्स पे सेकंड डिवीजन, है ना, या इस मार्क इस टाइम ये ग्रेड। तो अब एक स्केल आ गई है, है ना, जिसको हम कहते हैं Glasgow coma scale. क्लियर है? Glasgow coma scale यानी जी सी और एस, ठीक है, GCS. क्लियर है बच्चों? अब यहां पर क्या होता है, इसमें इसमें पेशेंट को मार्क्स दिए जाते हैं। अगर इसको इतने मार्क्स मिलेंगे तो पेशेंट ठीक है, अगर इससे कुछ ज़्यादा मिलेंगे तो पेशेंट में दिक्कत है, है ना। इस हिसाब से है, आपको वन बाई वन में बताने वाला हूं, आप लोग समझ के चलिए। सबसे पहले बच्चों, कोमा की दो स्टेज होती हैं। कोमा की दो स्टेज कौन सी होती है, सॉरी स्टेट होती है। पहली होती है वेजिटेटिव स्टेट। इसमें क्या होता है, पेशेंट की आंख तो रहती है खुली हुई, ठीक है, आंख खुली रहेगी, लेकिन आसपास में क्या हो रहा है उनको कुछ नहीं पता, ठीक है। पहली स्टेट कौन सी है, वेजिटेटिव स्टेट, जिसमें आंख तो खुली रहेंगी लेकिन बाहर अपने आसपास में क्या हो रहा है ये उनको नहीं पता। तो ये तो होगी इसकी पहली स्टेट। नंबर दो पे होता है मिनिमली कॉन्शियस स्टेट, ठीक है। इसमें क्या होता है, पेशेंट न्यूनतम यानी मिनिमम रिस्पॉन्स देता है या फिर रिस्पॉन्स नहीं देता। क्लियर? पहले वाले में क्या था, आंख खुली थी लेकिन आसपास के बारे में उसको नहीं पता था। इस वाले में क्या है, मिनिमम रिस्पॉन्स देगा या फिर रिस्पॉन्स नहीं देगा। अब सबसे बड़ी बात बच्चों, ऐसा क्यों होता है, क्योंकि हमें भी जानने की थोड़ी सी इच्छा है कि भाई अगर कोई आदमी ऐसे चला गया है, है ना, तो वो उसको मतलब ये ऐसी चीज़ें हुई क्यों, है ना, ये सब जानने की हमारी भी इच्छा है, मैं भी जानने की कोशिश करूंगा, आप भी जानिए मेरे साथ, है ना, एक अच्छे तरीके से देसी माध्यम से, है ना, क्योंकि कोई भी बड़ी जो वीडियो होती है वो टोटल इंग्लिश में होती है, मैं आपको टोटल हिंदी में बताऊंगा। बस सब्सक्राइब करना मत भूल जाना तुम जरा, है ना, एक लाख के बहुत नज़दीक हूँ तो प्यार बरसाते रहो साथ साथ, ठीक है। देखो बच्चों ऐसा क्यों होता है, पहले नंबर पे होता है ब्रेन एक्सीडेंट। एक्सीडेंट का मतलब है मान लो किसी का हो गया एक्सीडेंट, ठीक है, उसके ब्रेन में चोट लग गई, है ना। अब आपको मैंने अपनी पहली वीडियोस में बताया था कि न्यूरॉन में सेल डिवीजन नहीं होता, है ना, तो वहाँ वो चीज़ें असर करती हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, अगर ब्रेन में चोट लग जाए, मस्तिष्क में चोट लग जाए, तो आप लोग कोमा में जा सकते हैं। नंबर दो पे अगर कोई स्ट्रोक आ जाए, स्ट्रोक किसे कहते हैं, जैसे नसों का फटना, है ना, नसों का काम ना करना, या फिर नसों में वाटर, आपका जो ब्लड है उसका सर्कुलेशन ना होना, ठीक है, ये भी एक कारण हो सकता है। नंबर तीन में होता है ट्यूमर। अगर किसी के मस्तिष्क के मध्य में यानी बीच में ट्यूमर बन जाता है तो ये भी कारण हो सकता है कि आप लोग कोमा में चले जाएं। वैसे मैं तो यही कहूंगा कि आप कोई ना जाए। उसके बाद अगर शुगर, देखो शुगर का ज़्यादा लेवल बढ़ गया, है ना, अगर शुगर का बॉडी में ज़्यादा लेवल बढ़ गया तो भी आप लोगों के चांसेस हैं कि वहाँ पे पहुँच जाएं, ठीक है, कहाँ, कोमा में। अगर शुगर लेवल बहुत ज़्यादा घट गया तो भी चांसेस रहते हैं कि वहाँ पे पहुँच जाएं। उसके बाद O2 की कमी, यानी हमारे ब्रेन में अगर O2 की कमी हो जाएगी तो दिक्कतें आ जाएंगी। साथ ही साथ दिमागी बुखार, देखो दिमागी बुखार बहुत लोग कहते हैं ना इसके तो दिमाग में बुखार टकरा गया, है ना, तो हमारी जो उसमें मैंने आपको बोन्स वाले चैप्टर में पढ़ाया, जहाँ मैंने आपको ब्रेन पढ़ाया था, उसमें मैंने आपको एक लेयर बताई थी, मैंने मेनिंजाइटिस, ठीक है, मेनिंजाइटिस में सूजन आ जाना, है ना, सूजन आ जाना, इसका मतलब ये है कि बुखार जो है दिमाग में टकरा चुका है, ठीक है, तो ये भी कारण हो सकता है कि आप लोग वहाँ पे पहुँच जाएं, कहाँ पे, कोमा में। उसके बाद ज़्यादा दौरे पड़ना, अत्यधिक दौरे पड़ना भी इस चीज़ को कोमा में लेके जा सकता है यहाँ पर पेशेंट को। उसके बाद कार्बन मोनोऑक्साइड और लेड के संपर्क में ज़्यादा रहना, यानी हम लोग आपको अगर मैं कहूँ कि भाई ऑक्सीजन लेनी है, है ना, तो लंग्स जो है कार्बन मोनोऑक्साइड का बहुत अच्छा फ्रेंड है, इन दोनों की बहुत अच्छी फ्रेंडशिप है, है ना, एक दूसरे की सेटिंग है। तो लंग्स क्या करते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड को ज़्यादा पकड़ते हैं, तो अगर ज़्यादा अमाउंट हम लोग ले लेंगे अपने अंदर कार्बन मोनोऑक्साइड की, तो हो सकता है कि हम लोग कोमा में पहुंच जाएं। उसके बाद कुछ लोग ज़्यादा शराब का सेवन करते हैं, ज़्यादा ड्रग्स लेते हैं, है ना, जो लोग ज़्यादा वाइन पीते हैं, शराब पीते हैं, ड्रग्स पीते हैं, वो क्या होते हैं, वो भी उनका भी कारण हो सकता है कि वो यहाँ पर पहुँच जाएं, ठीक है, वो भी यहाँ पर पहुँच जाए। ये मच्छर है, कैमरा पे बैठ रहा था बार बार, है ना, <laughs> मारना पड़ेगा कम वक्त, ठीक है। तो यहाँ पर ये सब चीज़ें हैं, brain accident, stroke, tumour, sugar level high, बहुत ज़्यादा हाई, ठीक है, O2 की कमी, एनसेफेलाइटिस यानी दिमागी बुखार, मेनिंजाइटिस में सूजन, ठीक है, दोनों एक ही बात है, दौरे, कार्बन मोनोऑक्साइड, लेड और शराब या ड्रग्स का ज़्यादा सेवन करना, ठीक है जी। अब देखो भाई, अब के टाइम में एक स्केल आ गई है, अगर मान लो कोई इस चीज़ से पीड़ित है, किसी को लग रहा है कि भाई ये कोमा में जाएगा या फिर ये रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है, तो उसके लिए अब डॉक्टर कॉपी चेक करते हैं। कॉपी चेक करने का मतलब क्या है, दिमाग को चेक करते हैं कि हमारी कौन सी बातों पे पेशेंट दे रहा है रिस्पॉन्स और कौन सी बातों पे पेशेंट जो है रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है। तो इसके लिए स्केल दी गई है, है ना। उसको स्केल को मैंने आपको बता दिया क्या कहते हैं, GCS, यानी कि Glasgow coma scale. अब डॉक्टर क्या करता है, अपने हिसाब से करेगा इसको मैनेज। कितने नंबर देने हैं, एक नंबर से लेके छह नंबर तक देगा। लेकिन बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि इसमें तीन चीजें देखी जाती हैं। पहली आपकी आई रिस्पॉन्स, यानी हम लोग आंखों से कितना रिस्पॉन्स कर पा रहे हैं, क्या हमारी आंख खुल रही है, क्या हमारी आंख नहीं खुल रही है, क्या हमें आवाज़ लगाने पे आंख खुल रही है, है ना, ये सब बातें। दूसरे नंबर पे आपका वर्बल रिस्पॉन्स, हम अगर बोल रहे हैं कुछ तो क्या आप रिएक्ट कर रहे हो, है ना। हम अगर आपको कुछ कह रहे हैं तो आप, आपका कुछ असर हो रहा है आपकी बॉडी में, है ना। हम अगर कुछ आपसे कह रहे हैं कि आप ओवर एक्टिंग कर रहे हो, ओवर एक्टिंग के तो पचास रुपये कट जाएंगे, ठीक है जी। उसके बाद मोटर रेस्पॉन्स, मोटर रेस्पॉन्स में क्या हमारी जो ब्रेन की सेल्स हैं वो चल रही हैं, है ना। अब बहुत लोग क्या करते हैं, किसी को पूछता है हेलो कैसे हो, क्या नाम है तुम्हारा, तो कहते हैं अरे मैं कहाँ हूँ। वो मूवी में देखा ना तुमने, मूवी में होता है मैं कहाँ हूँ, ये कौन सी जगह है। तो ये सब बातें जो है ना, ये सब बातें मोटर रिस्पॉन्स में आएंगी। यानी जब हम लोग किसी को कुछ कहते हैं तो वो वापस उल्टा रिस्पॉन्स करता है। हम उससे पूछते कुछ और है, हम कहते हैं भाई तू ठीक है, वो कहेगा मैं कहाँ हूँ, मुझे दाल खाना पसंद है, तो उल्टी सीधी बातें करेगा, है ना। तो ये सब बातें इसमें आ जाएंगी। अब यहाँ पर नंबर दिए जा रहे हैं, नंबर हम देंगे, अगर ज़्यादा दिक्कत आएगी तो नंबर काट लिए जाएंगे, है ना। ओवर एक्टिंग होगी मोटर रिस्पॉन्स में तो उसके हम पचास रुपये अलग से काटेंगे, ठीक है। देखो बच्चों, आई रिस्पॉन्स सबसे पहला पॉइंट क्या है, देखो इसमें एक से लेकर के चार तक आपको मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। अगर चार मार्क्स हैं आपके तो आपकी आंखें ठीक ठाक खुली हैं, ठीक है। और अगर है नंबर आपका एक तो आपकी आंखें कतई नहीं खुल रही, ठीक है। ध्यान से सुनो। नंबर चार, चार पॉइंट कब दिया जाता है, जब आईज ओपन स्पंटेनियसली, यानी आईज खुलती रहती हैं बंद होती रहती है ना, ये सब, यानी अचानक से, यानी नॉर्मली ये सब खुल जाए तो ऐसे मौके पे मिलते हैं चार नंबर, ठीक है। नंबर दो पे eyes open to verbal command, हम अगर कहेंगे आंख खोलो बेटा तो तुरंत खोलेगा ऐसे, ठीक है। तो वो क्या होगा, उसमें क्या दिया जाएगा, उसमें दिया जाएगा तीन नंबर। क्लियर है बच्चों? ये आपकी स्केल है, स्केल के माध्यम से आप पेशेंट को नंबर दे रहे हो। उसके बाद नंबर के हिसाब से सेट करेंगे कि हमारा पेशेंट ठीक है या कहां तक जाना है, कोमा में लेके जाना है या कहां जाना, ठीक है। उसके बाद नंबर टू पे आईज ओपन टू पेन, अगर मान लो हम उसको पिंच कर दें, ठीक है, उसको पेन होगा, या कोई और चूटी भर दे उसको, है ना, पिंच उसको कहते हैं, है ना, या कोई पिंच उभा दे, तो अगर उसकी आईज वो पिंच उभाने से खुल रही हैं तो इसका मतलब उसको नंबर कितने देंगे हम, दो। Next point, no eye opening, ठीक है, नो आई ओपनिंग, इसमें आंख नहीं खुलेगी, है ना। वो पता नहीं कौन सी मूवी है, मुन्ना भाई एमबीबीएस, उसमें क्या होता है, वो एक पेशेंट होता है, इसकी आंख कभी नहीं खुलती, फिर उसको वो मिठाई शिठाई दे के अपना उसकी दाढ़ी वाड़ी कटवा के बिल्कुल नया कर देता है, है ना। पता नहीं कौन है इसका, खाट वाट चारपाई वगैरह सब लगवा देता है वो हॉस्पिटल में ही, ठीक है। वो देख लेना तुम, मैं भूल गया, ठीक है। तो भाई ये हो गया, पहले में नॉर्मली खुल जाएगी, दूसरे वाले में हमारी वर्बल कमांड, वर्बल किसे कहते हैं, हम अगर बोलते हैं कुछ, ठीक है, तो वर्बल कमांड हम कहते हैं आँख खोल, तो वो खोल लेता है, तो ऐसे में नंबर दिए जाएंगे तीन। हम अगर कुछ पिन चुभाएंगे उसको या पिंच करेंगे तो वो आई ओपन कर लेता है, ऐसे में दिए जाएंगे दो नंबर, और अगर नहीं खोलता तो एक नंबर दिया जाएगा, इस मालिक पे खतरा है। उसके बाद में वर्बल रिस्पॉन्स, वर्बल रिस्पॉन्स क्या होता है, हम अगर कुछ कहते हैं उसको वो रिएक्ट करता है, है ना, या फिर बोल के बताता है ऐसे करके, हम्म हम्म हम्म, ऐसे करके बताता है, ठीक है। तो <laughs> कई सारी कहानी है, हो सकता है ना वो आदमी पे डिपेंड करता है कि कैसे कर रहा है, ठीक है। तो वर्बल रिस्पॉन्स में पहले वाला नंबर पाँच दिए जाएंगे कब, जब नॉर्मली हमारी वो बोलने पे, हमारे कुछ कहने पे वो रिएक्ट कर दे, हम्म, है ना, बात समझ रहे हो। नंबर दो पे confused conversation but able to answer question, हम अगर कुछ पूछेंगे तो आंसर देने में तो एबल होगा लेकिन कंफ्यूज रहेगा, है ना। अब अगर मान लो हमने पूछा आप कहाँ के रहने वाले हो, है ना, तो वो क्या करेगा, वो सोचेगा पता नहीं मैं कहाँ का रहने वाला, कंफ्यूज रहेगा। अब कंफ्यूज रहेगा तो नंबर हम काट लेंगे इसके, ठीक है, नंबर कटेंगे, दिए जाएंगे कितने, चार। उसके बाद नंबर तीन पे inappropriate response words discernible, discernible, ठीक है। इंग्लिश में भाई थोड़ा सा मैं ऐसा ही हूँ, कमजोर सा, स्पीकिंग नहीं करी ना मैंने, ठीक है। तो इनअप्रोप्रिएट रेस्पॉन्स में क्या होगा, हम पूछेंगे कुछ, भाई साहब बताएंगे कुछ, हम कहेंगे दाल खानी है, वो कहेंगे मेरे बाल कट गए, है ना, या कुछ पता नहीं क्या, मतलब हम कहेंगे भाई तू ठीक है, कहेगा मेरे तो पैरों में दर्द हो रहा है, मतलब अलग ही रेस्पॉन्स देगा। कहने का मतलब है गाली भी दे सकता है, अगर हम कहेंगे उसको कुछ, वो उसने दे दी सीधी, है ना, तो दिक्कत आ जाएगी, है ना, क्योंकि ये वाला तो थोड़ा हैवी ड्राइवर है ना, मौज कर देगा। उसके बाद में नंबर दो, अब तीन नंबर मिलेंगे अगर ऐसा करता है तो। अब नंबर दो, इनकम्प्रेंसिबल साउंड, ये थोड़ा सा दिक्कत में आ जाएगा, है ना। ये कह सकते हैं ना इसको, मतलब इनकम्प्रेसिबल का मतलब है कि यहाँ पर उसको दिक्कत आएगी, ज़्यादा रिस्पॉन्स वो नहीं कर पाएगा, मतलब उसको नील सा ही समझो, लेकिन पॉइंट दिए जाएंगे दो। यहाँ पर नो वर्बल रिस्पॉन्स, कोई रिस्पॉन्स नहीं देगा, ठीक है। ये जो इनकम्प्रेसिबल है इसको थोड़ा सा आप ये समझ के चलें, हम अगर कुछ कहते हैं तो बस नॉर्मल सा ही मानो, ज़्यादा वो रिस्पॉन्स नहीं देगा, है ना, समझ गए। उसके बाद में आता है मोटर रिस्पॉन्स, यहाँ ओवर एक्टिंग के नंबर काटने वाला हूँ मैं। अब तुम बताओ पचास काटोगे कि सौ काटोगे। देखो भाई, ओबे कमांड्स फॉर मूवमेंट, हम कहते हैं हाथ चलाओ, वो चलाता है, तो नंबर दिए जाएंगे कितने? नंबर दिए जाएंगे छः। ठीक है, हम कहते हैं बेटा ये काम करो, ठीक है, हो जाएगा। हम कह रहे हैं आँख हिलाओ, आँख झपको, ठीक है जी, कर दिया, मतलब ओबे कर रहा है, इसका मतलब उसका न्यूरॉन भी काम कर रहा है, उसका ब्रेन भी काम कर रहा है। अब नंबर दो पे क्या है? Purposeful movement to painful stimulus. मान लो हमने उसके कान में पिंच कर दिया है ना, चूटी भर ली, तो वो रेस्पॉन्स करेगा एकदम से, है ना। तो अगर वो रेस्पॉन्स करता है तो आपको नंबर मिल जाएंगे पाँच। ठीक है, उसके बाद विड्रॉ फ्रॉम पेन, मान लो अगर वो हम उसको पिंच कर रहे हैं और वो पिंच करने पर उसको वहां से छुड़ाना चाह रहा है, तो नंबर दिए जाएंगे कितने? नंबर दिए जाएंगे चार। ठीक है, उसके बाद ये जो पॉइंट है एबनॉर्मल फ्लेक्शन, यानी कि अगर इसके सेंटर पॉइंट में वो कर रहे हैं कुछ भी, मतलब प्रेशर दे रहे हैं, तो ये रेस्पॉन्स कम ही करता है। उसके बाद में और जब नीचे आते हैं तो रिस्पॉन्स और कम हो जाता है, यानी बहुत कम हो जाता है, और लास्ट में आकर के कोई रिस्पॉन्स नहीं रहता। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर दो स्टेट होती हैं, वेजिटेटिव और मिनिमली। ऐसा क्यों होता है मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, उसके बाद ये सारे मार्क्स, अब होता क्या है, मार्क्स देके जाते हैं। अब मिनिमम जो होते हैं मार्क्स होते हैं थ्री, यानी कि वन वन वन। ठीक है, मिनिमम रिस्पॉन्स अगर थ्री है तो इसका मतलब खत्म है मामला ना, उसमें ये समझो कि मामला बिल्कुल डिसमिस है। अगर थोड़ा और ऊपर जाता है, मान लो पाँच छः पे जाता है, तो यहाँ पे कोमा की स्टेज है, यानी कोमा पे रहेगा। ठीक है, उसके बाद ऊपर जाता है आठ से बारह पे, यानी कि ठीक ठाक है। ठीक है, बारह से तेरह पे जाता है तो मतलब यहाँ पे ट्रीटमेंट की जरूरत है, बारह से तेरह पे जाता है तो स्थिति नॉर्मल है। तेरह से पंद्रह पे जाता है तो इसका मतलब थोड़ा ठीक है, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर मिनिमम जो स्केल में नंबर आते हैं वो तीन और मैक्सिमम जो आते हैं वो है पंद्रह, यानी पंद्रह में आकर के स्थिति नॉर्मल, तीन में मामला खत्म। तो I hope बच्चों वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें अच्छा लगा हो तो वीडियो, ठीक है। और बाकी बच्चों हमारे साथ जुड़े रहें, साथ ही साथ इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लो ताकि आप लोगों की पर्सनल प्रॉब्लम वहाँ पे सॉल्व हो पाए। ठीक है बच्चों, अभी एक कमेंट की थी एक बच्चे ने तो ही मैंने वीडियो बनाई है, इसलिए आप भी कमेंट करिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो करिए, वहाँ पे हमें बताइए कि क्या क्या टॉपिक्स आप लोगों को चाहिए या कौन कौन सी क्लासेस के आप बच्चे आप लोग हैं। कोशिश रहेगी कि आपकी सभी की डिमांड्स धीरे धीरे पूरी हो जाए, है ना। और एक बच्चा जिसने ये कमेंट किया था कि सर वीडियो बनाइए, उसने वो बार बार कमेंट कर रहा था सर बनेगी नहीं बनेगी, तो अगर बच्चों आपको हमने हर्ट दे दिया है, इसका मतलब आपकी बात वाजिब है और वो बात आपकी सुनी जाएगी। I hope बच्चों आज की वीडियो में आप लोगों को काफ़ी आपकी जो डाउट्स हैं वो क्लियर हुए होंगे। अगर डाउट्स क्लियर हुए हों तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम, जय।